साथियों एक जमाना था जब हमारे गावों के गर आंगन में मवेशियों के जुन्ड ही संपन्नता की पहचान थे और हमारे यहां तो कहां भी जाता था हर कोई से पशुधन कहता है किसके दरवाजे पर कितने खूंटे है इसको लेकर स्परधा रहती थी हमारे सास्त्रों में भी कामना की गई हैं गावों में सर्वतह चैव गवाम मगदे वसाम में हम यानि गाएं मेरे चारों और रहे और मैं गायों के बीच निवास करूँ ये सेक्टर हमारे यहां रोजगार का भी हमेशा से बहुत बड़ा माध्यम रहा है लेकिन बहुत लंबे समय तक इस सेक्टर को जो समर्थन मिलना चाहिए था वो पहले की सरकारों में मिला नहीं अब हमारी सरकार देश भर में इस स्थिती को बदल रही है हमने कामधेनु आयोक का गठर किया देरी सेक्टर के इंफ्रासेक्टर के लिए हजारों करोड रुपिये का विशेश फंड बनाया है हमने एक बहुत बड़ा अभियान चला कर लाखों पशुपालकों को किसान क्रेडिट कार की सुविदा से भी जोड़ा है किसानों को अच्छी गुणवत्ता का चारा बीज मिले इसके लिए भी लगातार काम चल रहा है पशुओं का गर पर ही इलाज हो गर पर ही कृत्रिम गरबादान की बवत्ता हो इसके बिले भी देश व्यापी अभियान चलाया गया है हमने पशुओं में फूट एंड माउट डिसिट खुर्पका मूपका के नियंत्रन के लिए भी राश्ट व्यापी टीका करन मिशन चलाया है हमारी सरकार सिर्फ बच्चों का ही मुप्त टिका करन नहीं कर रही सिर्फ कोरोना वैक्शीन ही मुप्त नहीं लगा रही बलकि पशुदन को बचाने के लिए भी अनेप्ति के मुप्त लगवा रही है साथियों देश में इनी प्रयासों का परणाव है कि 6-7 वर्थ पहले की तुलना में देश में दूद उत्पादन लगवग 45 प्रतिशत बड़ा है याने करीब करीब डेड़ गुला हुआ है आज भारत दुनिया का लगवग 22 प्रतिशत दूद उत्पादन करता है करीब करीब एक चोथाई मुझे खुशी है कि यूपी आज देश का सबसे अधिक दूद उत्पादक राज्यतो है ही डेरी सेक्टर के विस्तार में भी बहुत आगे है भाई और बहनों मेरा अटूट विस्वात है कि देश का डेरी सेक्टर पच्छुपालन स्वेत करांती में नई उर्जा किसानों की स्थिती को बदलने में बहुत बड़ी भूमी का निभा सकती है इस विस्वात के टई कारण भी है पहला ये कि पशुपालन देश के छोटे किसान जिन की संख्या दस करोड से भी अधिक है उनकी अतिरित आयका बहुत बड़ा साधन बन सकता है दूसरा ये कि बारत के डेरी पुड़क के पास विदेशों का बहुत बड़ा बाजार है जिसमें आगे बढ़ने की बहुत सारी संभावनाय हमारे पास है तीसरा ये कि पशुपालन महिलाओं के आर्थिक उत्थान उनकी उद्दम सिल्ता को आगे बढ़ाने का बहुत बड़ा जरिया है और चौथा ये कि जो हमारा पशुधन है वो बायो गेस जैविक खेती प्राकृतिक खेती का भी बहुत बड़ा आधार है जो पशुध दूद देने योग्य नहीं रह जाते वो बोज नहीं होते बलकि वो भी हर दिन किसानों की आधा बड़ा सकते है भाई और बैनों दबल इंजिन की हमारी सरकार पूरी इमानदारी से पूरी शक्ती से किसानों का पसुपालकों का साथ दे रही है